नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel true and details में। तो दोस्तों, ये हमारा सामान्य अध्ययन का प्रैक्टिस सेट 40 होगा, जिसमें हम 25 महत्वपूर्ण प्रश्न को करवाएंगे और 25 में से आप कितने प्रश्न कर पाते हो वो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। और अंत में हमने आपसे एक सवाल भी पूछा है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। उससे पहले हम दोस्तों प्रैक्टिस सेट उनतालीस का जो प्रश्न हम आपसे पूछा था उसका जवाब भी हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों जितने भी प्रश्न हैं सारे महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि सारे प्रश्न घटना चक्र से लिए गए थे। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज का हमारा प्रैक्टिस सेट चालीस, जो कि आपके रेलवे एनटीपीसी और रेलवे ग्रुप डी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, मनुष्य मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है? एक सेरेब्रम, दो सेरिबेलम, तीन अग्र मस्तिष्क, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक सेरेब्रम। याद रखिएगा दोस्तों सेरेब्रम। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पेप्सिन एंजाइम किसके पाचन में सहायक होता है? एक स्टार्च के, दो प्रोटीन के, तीन कार्बोहाइड्रेट के, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो प्रोटीन के। प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है दोस्तों, याद रखिएगा पेप्सिन एंजाइम। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? एक पोमोलॉजी, दो सेरोलॉजी, तीन एपीकल्चर, चार फ्लोरिकल्चर। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार फ्लोरिकल्चर। याद रखिएगा दोस्तों फ्लो-, फ्लोरिकल्चर। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सुखोई थर्टी किस देश द्वारा विकसित किया गया है? ऑप्शन एक अमेरिका द्वारा, दो भारत द्वारा, तीन फ्रांस द्वारा, चार रूस द्वारा। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार रूस द्वारा तैयार किया विकसित किया गया है दोस्तों सुखोई थर्टी। याद रखिएगा सुखोई थर्टी फाइटर प्लेन है। तो चलिए हमारे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। रात्रि में देखने के लिए कौन सी तरंगें प्रयुक्त की जाती हैं? एक अवरक्त तरंगे, दो श्रव्य तरंगे, तीन पराश्रव्य तरंगे, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक, जो कि सही है। बाकी दो तरह दो जो है दोस्तों श्रव्य तरंगे और पराश्रव्य तरंगे, ये सुनने के काम आते हैं। तो प-, हमारा पहला ही आंसर सही है। तो चलिए दोस्तों आगे की ओर बढ़ते हैं। दाब बढ़ाने पर मोम का गलनांक डैश डैश एक घट जाता है, दो बढ़ जाता है, तीन घटता बढ़ता है, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो बढ़ जाता है दोस्तों, दाब बढ़ाने पर मोम का गलनांक बढ़ जाता है। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्रायोलाइट किस धातु का अयस्क है? एक लोहा का, दो पीतल का, तीन एल्युमिनियम का, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन एल्युमिनियम का होगा दोस्तों, याद रखिएगा एल्युमिनियम का। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारी जल में हाइड्रोजन के स्थान पर क्या होता है? एक सोडियम, दो हीलियम, तीन ड्यूटेरियम, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन ड्यूटेरियम होता है दोस्तों, याद रखिएगा ड्यूटेरियम। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ऑक्सीजन के संपर्क में आने से बचाने के लिए सोडियम धातु को डैश के भीतर रखा जाता है। आप सभी जानते होंगे दोस्तों। ऑप्शन एक पेट्रोल में, दो डीजल, तीन केरोसिन, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन केरोसिन के भीतर रखा जाता है दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? एक नारंगी, दो पीला, तीन लाल, चार नीला। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार, नीला होता है दोस्तों। ऑक्टोपस के खून का रंग नीला होता है। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मौर्य सम्राट अशोक का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? एक श्रीलंका में, दो राजगीर में, तीन पाटलिपुत्रा में, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, पाटलिपुत्रा में हुआ था दोस्तों, याद रखिएगा राज्याभिषेक अशोक, मौर्य सम्राट अशोक का। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अकबर ने इबादत खाना की स्थापना कहाँ की थी? एक लाहौर में, दो गुजरात में, तीन फतेहपुर सीकरी में, चार औरंगाबाद में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, फतेहपुर सीकरी में किया गया था दोस्तों, याद रखिएगा इबादत खाना की स्थापना अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी में किया गया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत छोड़ो प्रस्ताव का लेखक कौन था? एक महात्मा गांधी, दो जवाहरलाल नेहरू, तीन वल्लभ भाई पटेल, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो, जवाहरलाल नेहरू। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बंगाल विभाजन के विरोध स्वरूप कौन सा आंदोलन प्रारंभ हुआ था? एक भारत छोड़ो आंदोलन, दो सविनय अवज्ञा आंदोलन, चार स्वदेशी आंदोलन, चार उपर्युक्त तीनों। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, दो, सॉरी स्वदेश तीन होगा दोस्तों, स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन का आंदोलन प्रारंभ हुआ था दोस्तों, याद रखिएगा। इसमें ऑप्शन तीन है और ऑप्शन दो है, इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन स्वदेशी। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, इसके लिए सॉरी दोस्तों। बंदी प्रत्यक्षीकरण, सॉरी बंदी प्रत्यक्षीकरण रीट जारी करने का अधिकार केवल किसमें निहित है? एक सर्वोच्च न्यायालय में, दो उच्च न्यायालय में, तीन उपर्युक्त दोनों में, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, उपर्युक्त दोनों में, यानी सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों में अधिकार निहित होता है दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? एक राज्यसभा में, दो लोकसभा में, तीन किसी भी सदन में, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो, लोकसभा में। याद रखिएगा दोस्तों अविश्वास प्रस्ताव सिर्फ लोकसभा में लाया जाता है दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। शिव समुद्रम जलप्रपात का निर्माण करने वाली नदी कौन सी है? एक यमुना, दो कावेरी, तीन गोदावरी, चार ब्रह्मपुत्र। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो कावेरी। याद रखिएगा दोस्तों कावेरी। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नीलगिरी की सर्वोच्च चोटी का नाम है? एक एवरेस्ट, दो कंचनजंगा, तीन केटू गाडविन, चार दोदाबेटा। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार दोदाबेटा। याद रखिएगा दोस्तों नीलगिरी की सर्वोच्च चोटी का नाम दोदाबेटा है। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
किस पंचवर्षीय योजना में आत्मनिर्भरता का लक्ष्य रखा गया? ऑप्शन एक, चौथी पंचवर्षीय योजना में, दो पांचवी पंचवर्षीय योजना में, तीन द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक, चौथी पंचवर्षीय योजना में। याद रखिएगा दोस्तों, चौथी पंचवर्षीय योजना में। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु उद्योग इकाइयाँ संबंधित हैं। एक पशुपालन से, दो हथकड़ हथकरघा से, दो नौकरी से, तीन इनमें कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो, हथकरघा से। दोस्तों याद रखिएगा, हथकरघा से होगा, वहाँ हथकरघा लिखा हुआ है, सॉरी दोस्तों, हथकरघा से। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कांचीपुरम किस देश के राजा के राजधानी थी? एक पल्लव वंश के, दो हर्यक वंश के, तीन चोल वंश के, चार मौर्य वंश के। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक, पल्लव वंश के राजाओं के राजधानी हुआ करते थे दोस्तों कांचीपुरम। याद रखिएगा दोस्तों, कांचीपुरम पल्लव वंश के राजाओं के राजधानी हुआ करते थे। चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इंडिया विंस फ्रीडम के ग्रंथकार कौन थे? एक जवाहरलाल नेहरू, दो अबुल कलाम आज़ाद, तीन भीमराव अंबेडकर, चार महात्मा गांधी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो, अबुल कलाम आज़ाद। याद रखिएगा दोस्तों, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किसकी समाधि स्थल शक्ति स्थल कहलाती है? एक राजेंद्र प्रसाद की, दो महात्मा गांधी की, तीन इंदिरा गांधी की, चार सरोजिनी नायडू की। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, सरो इंदिरा गांधी की। याद रखिएगा दोस्तों, इंदिरा गांधी की। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? एक चीन, दो भारत, तीन बोर्नियो, चार अंडमान। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, बोर्नियो। याद रखिएगा दोस्तों, बोर्नियो। तो चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा आखिरी प्रश्न, टेन डाउनिंग स्ट्रीट स्ट्रीट किस देश के प्रधानमंत्री का सरकारी निवास है? ऑप्शन है, क्वेश्चन है दोस्तों, यानी दस लिखा हुआ है वो। टेन डाउनिंग स्ट्रीट किस देश के प्रधानमंत्री का सरकारी निवास है? ऑप्शन एक अमेरिका का, दो इंग्लैंड का, तीन भारत का, चार रूस का। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो, इंग्लैंड का प्रधानमंत्री का सरकारी निवास का नाम है दोस्तों टेन डाउनिंग स्ट्रीट। तो चलिए हम अगले प्रश्न, सॉरी प्रश्न तो हमारा पूरा हो गया। अब देखते हैं कल जो प्रश्न आपसे पूछा था हमने उसका जवाब हमको बताएं। प्रश्न था, भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है जो समुद्र में प्रवाहित नहीं होती? तो आपके सामने उत्तर है दोस्तों, उत्तर है ऑप्शन दो में है यमुना नदी। याद रखिएगा दोस्तों, यमुना नदी। तो चलिए आज का जो प्रश्न है वो देख लेते हैं आपके लिए क्या प्रश्न है। आपके लिए प्रश्न है दोस्तों कि किस आंदोलन द्वारा पूर्व हिंदुओं को हिंदू धर्म वापस लाने का प्रयास किया गया? ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों। पहला है शुद्धि आंदोलन, दूसरा है वेदों की ओर लौटो आंदोलन। अगर आपको इस प्रश्न का जवाब मालूम है तो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं दोस्तों। अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जो भी मैं इस प्रकार का वीडियो डालता हूँ प्रैक्टिस सेट का वीडियो, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँचे दोस्तों। चलिए दोस्तों आज तक के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।